वेलकम बैक टू मालविया काट्ट शॉलिशन आज हम आपके लिए एक नया प्रोजक्त लेकर आया है इसमें देखें मल्टिपल पार्ट्स हमने क्रियेट किया है यह एक एक्सकावेटर मसीन के चेन का आइडलर है जो चेन टाइड केने के लिए यूज किया जाता है तो अब ह यहां पर इंटर्नल ब्रास के बूस है फिर यहां पर ओयल चील है दो लॉक पिन है और यहां पर एक मैन पिन है तो इसके सारे पार्ट हम एक एक करके सॉलिट वर्ट फेचर टूर की मदद से क्रियेट करने वाले है आप वीडियो पर एंड तक बने रहिए और हमारे चैनल पर नय है तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए हम इसका सबसे पहला पार क्रियेट करेंगे यहां पर इसे हम फिर से कॉलाप्स कर देते है तो चलिए इसका फर्स्ट पार्ट हम क्रियेट करेंगे तो हमने यहां पर एक नया न्यू पार्ट क्रियेट कर लिया है त और इकोल कर देना है अब फिर से हम लाइन टूल एक्टिवेट करेंगे और यहां पर एक यहां पे मीड़ पॉइंट नाइंट मीड़ पॉइंट लाइन शिलेक्ट करेंगे इस तरह से फिर यहाँ पर फिर से एक midpoint line ड्रॉ करनी है अब line tool एक्टिवेट करना है और यहाँ से इस तरह से draw कर देना है mirror इस line को इन सारी line को select कर देना है और यहाँ पर mirror कर देना है और ok करना है अब हम इसके dimension apply करेंगे तो इसकी weight रहेगी 3 inch यहाँ पर सारे dimension हम inches में apply करने वाले है फिर यहाँ पर इसकी weight रहेगी 6 inch फिर यहाँ पर इस line से इस line का diameter full diameter हम यहाँ पर apply करने वाले है 20 inch फिर यहाँ पर इस line से इसका full diameter 22 22 inch यहाँ पर इसका diameter हो गया है अब फिर से यहाँ पर इसका यह वाली size रहेगी 18 inch देखिए इस तरह से हमने एक sketch यहाँ पर draw कर दिया है जिसके सारे dimension यहाँ पर apply कर दिये 22 diameter 20 diameter and 18 diameter width 6 inch and 3 inch अब आमे फिचर में जाना है और यहाँ पर revolve box apply करना है revolve box apply करना है और यहाँ पर एक axis line आपको select करने है तो हम यह वाली line select करेंगे और फिर ok कर देंगे देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारा यह ring तयार हो गई है जो idler का outer shape यहाँ पर create कर दिया है हमने अब यहाँ पर हम front plane select करेंगे sketch अब यहाँ पर 3 point arc आपको select करना है और यहाँ पर 3 point arc draw करेंगे इसके लिए हम यहाँ पर इस तरह का view हम set कर देंगे यहाँ पर display style इस तरह से करनी है हमें फिर यहाँ पर यहाँ पर हम 3 point arc draw करने वाले है यहाँ से सीधा इस line के साथ joint कर देना है और फिर देखिए इस तरह से हमें draw करना है फिर यहाँ पर एक center line draw करेंगे देखिए इस तरह से center line draw कर दी हमने अब इसकी radius हम apply करेंगे इसकी radius रहेगी 0.72 inch इसकी radius रहेगी 185 और फिर यहाँ पर इस line से इसका distance 0.5 inch अब यहाँ पर हम क्या करेंगे इसे trim कर देंगे power trim की मदद से इसे trim कर दिया हमने फिर यहाँ पर dimension इस point से इस point की size हमें apply करना है 0.72 inch देखे इस तरह से अब mirror entity में जाना है आपको अब यहाँ पर जो arc हमने create किया था उसे select करना है और यहाँ पर mirror के लिए हम एक center line draw करेंगे यहाँ पर अब हम फिर से यहाँ पर mirror entity में जाएंगे और यहाँ पर arc select करना है mirror about center line को select करना है और फिर ok कर दिना है इस तरह से देखिए हमारा sketch create हो गया है अब simply आपको क्या करना है surface में जाना है जो surface tab है इसमें जाना है अगर surface tab आपको यहाँ पे show नहीं हो रहा है तो आप tab में जाके यहाँ से surface को activate कर सकते हैं तो simply surface tab activate कर दिये और यहाँ पर revolve surface इसे select करना है फिर यहाँ पर इसकी axis line center line draw यहाँ पर select करने के बाद यहाँ पर देखिए axis line यहाँ पर show रही है और select की है यहाँ फिर ok कर दिना है देखिए इस तरह से यहाँ पर इसकी border यहाँ पर बंद हो गई है देखिए यहाँ पर हम इसका section section view में हम देखेंगे तो यह कुछ इस तरह से देखेगी देखिए इस तरह से देखेगा यह अब आपको क्या करना थिकन में जाना है surface tab में थिकन को select करना है तो इसकी thickness हम set करेंगे तो इस वाली face को select करना है यहाँ पर इससे select करना है आउटर side में हमें इसकी size बढ़ानी है तो हम यहाँ पर इसकी size apply करेंगे 0.39370079 तो इसको mm size में convert करेंगे तो यह 10 mm यहाँ पर apply होगी merge result uncheck करना है हमें और फिर ok कर देना है देखिए इस तरह से यह इसकी थिकनेट set हो जाएगे अब फिर से हमें इस side में भी इसकी थिकनेट set करने है तो इस space को select करेंगे और यहाँ पर देखिए इस बार इस side में हमें set करना है यहाँ पर size वही रहेगी uncheck merge result और फिर ok करना है अब यहाँ पर हम right plane select करेंगे sketch यहाँ पर एक circle ड्रॉ करना है इसकी size हम apply करेंगे 6 inch feature में जाना है और extrude cut apply करना है यहाँ पर both side through all है यह इसलिए हम both side में select करेंगे देखिए इस तरह से इसका all दोनों side में extrude cut हो गया है extrude cut हमने जो apply किया है फिर से हम यहाँ पर section view में देखेंगे तो यह कुछ इस तरह से दीखेगा अब हम यहाँ पर front plane select करेंगे sketch और यहाँ पर center line draw करेंगे देखिए इस तरह से हमने center line draw करती है फिर यहाँ पर line draw करेंगे देखिए इस तरह से हमने इसे draw कर दिया है एक center line हम यहाँ पर draw करेंगे reference purpose के लिए हम यहाँ यह line draw कर रहे है इन तीनो line को select करना है और यहाँ पर first line, second line and third line इन तीनों को select करना है और यहाँ पर symmetry कर दिना है फिर से इस line को, इस line को और इस line को select करना है symmetry अब यहाँ पर इसका smart dimension देखिए यहाँ से इसकी height, height apply करेंगे पहले 0.75 inch यहाँ पर इसका display set कर देते हैं तो यहाँ से इस line को select करना है फिर यहाँ पर देखिए जो hole है हमारा इससे select करना है और यहाँ पर coal linear कर देना है फिर यहाँ से इस line से इसका distance 3.25 inch हमें यहाँ पर apply करना है पर यहाँ पर subtitle इस line को select करना है और equal कर देना यहाँ पर tempt list इस line को select करना है और equal करदेना इन यहाँ पर इसकी size rank 0.25 हमने 75 apply किया था बट 25 यहाँ पर set करना है फिर यहां से इस पॉइंट से इस लाइन से इस लाइन का फोल डायमेटर रहेगा 2.75 इंच यहां पर कोल लिनियर हमने सेट किया था इसे डिलेट कर देते और इसका डायमेटर सेट करना है हमें इस लाइन से 2.75 इंच फिर यहां पर इस लाइन को और इस लाइन को सिलेक करना है और यहां पर वर्टिकल कर देना है कोल लिनियर कर देना है फिर यहां पर स्मार्ट डायमेंशन यहां पर इसके बीच का गेप रहेगा 0.75 इंच अब हमें यहां पर इस लाइन को सिलेक करना है और इस लाइन को सिलेक करना है जो होल है हमारा इसे सिलेक करना है और को लिनियर कर देना है तो देखें इस तरह से हमारा स्केच फूली डिफाइन हो गया है यहाँ पर इस लाइन को और इस लाइन को सिलेक्ट करना है और को लिनियर कर देना है तो देखें इस तरह से हमारा स्केच फुली डिफाइन हो गया है अब सिम्पली फिचर में जाना है और रिबॉल पॉस में अपलाई करना है एक्सीज लाइन और फिर ओके करना है देखें इस तरह से इसका सेफ कुछ इस तरह से बन जाएगा फिर हमें सर्फेस टैब में जाना है और नीट सर्फेस यहाँ पर नीट सर्फेस एक्टिवेट करना है स्पेस को सिलेक करना है और फिर यहाँ पर क्रियेट सॉलिड कर देना है और ओकी कर देना है फिर से निट सर्फिस में जाएंगे इस फेस को सिलेक करेंगे क्रियेट सॉलिड और ओकी करेंगे यहां पर हम चैंफर अपलाई करेंगे तो फिचर में जाना है और यहां पर चैंफर हम यहां पर 0.05 इंच अपलाई करेंगे इस वाली फेस को सिलेक करना है फिर यहां पर इस वाली face को select करना है ऐसे ही दूसरी side में भी हमें select करके ok कर देना है दिखेंगे इस तरह से इसमें chamfer भी हमने apply कर दिये फिर से यहां पर chamfer में जाएंगे यहां पर हम fillet apply करेंगे तो fillet में जाना है fillet में जाके यहां पर size इसकी रहेगी 0.1 inch और यहां पर इस वाली face को select करना है यह जो outer edges है इसे select करना है हमें इन पर हमें fillet apply करना है और फिर ok कर देना देखेंगे इस तरह से हमारा idler create हो गया है अब यहां पर एक plane create करेंगे क्योंकि हमें यहां पर कुछ branding देनी है तो यहां पर plane activate करना है plane select करना है यहां पर एक reference plane apply करने वाले है तो यहां पर right plane select करेंगे और यहां से इसका distance 3.5 inch apply करना है और फिर ok करना है इस plane को select करेंगे sketch अब हमें यहां पर एक circle draw करना है और यह construction कर दिना है construction purpose के लिए हम यहां पर circle draw कर देंगे इसकी size हम apply करेंगे 11 inch और फिर यहां पर इस plane को हम hide कर देते हैं अब हम यहां पर text में यहां पर जाएंगे text activate करने हैं अब हम यहां पर इसका branding apply करेंगे Komatsu 300 यहां पर apply करेंगे यहां पर देखिए कहां पर हमें branding देनी है तो इस line को select करना है जो हमने circle यहां पर draw किया रहा है उसे select करना है outer side में हमें इस तरह से apply करना है अब इसके font हम थोड़ी size यहां पर बढ़ाने वाले है तो हमें font में जाना है use document को un-tick करके font में जाएंगे font में जाने के बाद यहां पर point इस point को select करना है यहां पर इसके style भी हम change कर देते है इसके font चेंज कर देते है तो हम यहां पर times new roman apply कर देते और यहां पर इसके point दे देंगे 175 और फिर ok करना है इसके font की size increase हो जाएगी और फिर ok कर देना है अब इससे exit कर देते हैं अभी फिर यहां पर देखिए आपको wrap feature में जाना है फिर यहां पर circle को select करना है circle को select करने के बाद यहां पर emboze में जाना है debose में नहीं जाना है emboze में जाएंगे यहां पर space को select करना है space को select करने के बाद यहां पर इसकी size apply करेंगे यह already जो default size है यही रखनी है हमें और फिर ok कर देना है तो देखे, इस तरह से ये इसकी ब्राण्डिंग भी हमने सेट कर दिये अब हम इसे, यहां पर इसका मटरिल एपलाई करेंगे तो एपिररेश में जाना है एपिरेश में जाने के बाद यहां फिर मेटल में जाना है metal में steel फिर steel में देखिए यहाँ पर यहाँ पर cast stainless steel इसे apply कर देना है अब यहाँ पर इसका bore फिर यह वाली edge इन edge को हम finishing थोड़ा देदेंगे तो फिर से appearance में जाएंगे यहाँ पर polysteel apply करना है अब यहाँ पर wrap को wrap feature में कुछ color हम change कर देते इसका color change करेंगे हम यहाँ पर इसका color red देते red color का apply कर देते इसमें देखे इस तरह से यह बहुत ही अच्छा दिख रहा है यह हमारा first part हमने create कर लिया इसे save कर देते तो हम इसे desktop पर save करेंगे यहाँ पर एक folder create कर देते हम यहाँ पर new में जाके folder और यहाँ पर हम idler assembly idler assembly के नाम से folder create कर रहे है इसमें part 1 idler और फिर हम save कर देते हैं part 1 idler और इसे save कर देते हैं अब हम create करेंगे इसका second part तो इसे हम close कर देते हैं अभी तो अब हम इसका second part create करेंगे तो top line select करेंगे sketch फिर यहाँ पर corner rectangle आपको create select करना है और यहाँ पर corner rectangle draw करना है हम यहाँ पर इसका unit change कर लेते है ips inch अब हम यहाँ पर इस point को select करेंगे और इस origin point को select करेंगे और horizontal करतेंगे अब इसके dimension हम apply करेंगे यहाँ पर तो इसकी length रहेगी 8 inch और यहाँ पर इसकी height रहेगी 5.75 inch और यहाँ पर इस origin point से इसका distance 3.25 inch फिर simply feature में जाना है और extrude first space apply करना है अब यहाँ पर इसकी height हम apply करेंगे 0.5 inch फिर ok करना है अब यहाँ पर space को select करना है sketch यहाँ पर corner rectangle draw करेंगे इस point को select करना है और यहाँ पर origin point को select करना है और horizontal कर देना है अब यहाँ पर इसकी length हम length apply करेंगे 11 inch हमें यहाँ से इस origin point से इसकी length 11 inch apply करना है और इसकी width रहेगी 3.5 3.5 inch हम यहाँ पर इसकी length apply करेंगे फिर यहाँ पर feature में जाएंगे extrude first base apply करेंगे और यहाँ पर इसकी height रहेगी 2 inch और फिर ok करना है अब यहाँ पर हम chamfer select करेंगे और यहाँ पर chamfer हम apply करेंगे 1 inch यहाँ पर देखी चैंफर हमें इस corner और यहाँ पर second second side में इस corner पर apply करना है और फिर ok 45 degree 1 inch chamfer यहाँ पर apply करती है अब इस face पर select करना है sketch और यहाँ पर एक circle draw करना है इसका diameter 2.5 inch रहेगा feature में जाएंगे extrude cut apply करेंगे और यहाँ पर through all करदेंगे या आपको next करदेंगे space को select करना है sketch और यहाँ पर देखे circle को select करना है और यहाँ पर offset कर देंगे हम यहाँ पर offset इसका रहेंगे 0.75 inch और ok करना है यहाँ पर line tool activate करके यहाँ पर line draw करनी है फिर यहाँ पर इस line को इसके साथ tangent कर देना है अब यहाँ पर एक center line draw कर देते हैं और simply इन तीनों line को select करना है symmetric इस line से इसका distance 2.5 inch ok line यहाँ से इसे close कर देना है इस तरह से देखे हमने sketch draw कर दिया है अब trim entity में power trim हम select करेंगे और यहाँ से circle को trim कर देंगे इस तरह से sketch यहाँ पर draw कर दिया है फिचर में जाएंगे extrude cut apply करेंगे यहाँ पर blind 1.5 inch की offset 0.75 ok फिर इस line को select करना है offset यहाँ पर रहेगा 0.5 inch but reverse side ok फिर से offset इस line को select करना है 0.5 inch reverse ok अब यहाँ पर एक और offset हमें यहाँ पर इस line को select करना है यहाँ पर इसका offset रहेगा 0.75 inch but reverse side और ok करना है trim में power trim यहाँ पर activate करेंगे और यहाँ पर इस तरह से यह unnecessary line delete कर देंगे यहाँ पर यह वाला और यह unnecessary line है उसे हमने trim कर दिया है feature में जाएंगे extrude cut apply करेंगे और यहाँ पर इसकी size रहेगी 1.5 inch और ok करना है यहाँ पर एक line अभी रहे गई यह इसे trim कर देते है feature में जाएंगे extrude cut 1.5 and ok तो देखिए इस तरह से यह यहाँ पर cut हमने apply कर दिया है अब simply यहाँ पर front plane select करना है sketch यहाँ पर एक line tool activate करेंगे और यहाँ से इस तरह से यहाँ से इसका distance 5 inch फिर यहाँ से इसकी height रहेगी 0.5 inch और इसका angle और इसका एंगल और इसका एंगल 85 degree इसका एंगल रहेगा फिर इस पॉइंट को सिलेक करना है और इस लाइन के साथ कोइंसिदेंट रिलेशन इसका सेट कर देना है फिर यहां से इसका इसका कोई डायमेंसिन हमने अप्लाई नहीं करना है बस एक रेफरेंस परप्स की इसाब से हमने यहां पर यहां पर लाइन ड्रो कर दि और फिर यहां पर feature में जाना है और extrude cut अप्लाई करना है यहां पर through all both side और फिर okay करना है यह कुछ इस तरह से हमें दिखाई देगा देकि इस तरह से cut हमने कर दिया है अब हम यहाँ पे draft feature हमें activate करना है यहाँ पे इसकी taper degree 7 इसका angle 7 रहेगा फिर यहाँ पे इसका plane select करना है तो हम यहाँ पे top plane select करेंगे upside में फिर यहाँ पे इसकी face आपको draft काहाँ पे apply करना है तो इस वाली face को select करना है और फिर apply कर देना है फिर से यहाँ पे top plane और यहाँ पे इस वाली face को select करना है और apply करना है और okay करте बॉटम वाली फेस को सिलेक करना है स्केच यहां पर स्केच ट्रॉ करना है यहां पर दो सरकल ट्रॉ करेंगे हम इसके डाइमेंशन 5.4 इंच और इस सरकल का डाइमेटर रहेगा 4.1 इंच अब फेचर में जाना है और एक्स्टूट बस अपलाई करना है यहां पर 0.24 इंच इसकी हाइट रहेगी अब फिर से स्केच को सिलेक करना है स्केच यहां पर हम एक सरकल ड्रॉ करेंगे स्मार्ट डाइमेंशन इसका डाइमेटर 3 इंच रहेगा अब फिचर में जाएगे और यहां पर एक्स्टूट कट एपलाई करेंगे तो इसकी साइज हम एपलाई करेंगे 0.27 0.27 डबल फाइव 90 डबल फाइव इंच और फिर ओके करना है अब यहां पर हम चैंफर एपलाई करेंगे तो इसकी चैंफर हैगी 0.05 इंच यहां पर इस फेस को सिलेक कर देते हैं इस एज को और बैक साइड में इस एज को सिलेक करना है और फिर ओकी करना है फिर यहां पर फिलेट अपलाई करना है फिलेट हम यहां पर अपलाई करेंगे 0.1 इंच यहां पर इस वाली फेस को सिलेक करना है अंदर वाली जो एजेस हैं इन सारी एजेस को सिलेक कर देना है और फिर ओकी करेंगे फिर से यहां पर चैंफर एपलाई करेंगे यहां पर हम चैंफर यहां पर एपलाई करेंगे 0.6 इंच और यहां पर इस एज को सिलेक करना है और यहां पर इस एज को सिलेक करना है और फिर ओकी करना है फिलेट फिलेट में हम यहां पर साइज 0.5 इंच इस कॉर्णर को और इस कॉर्णर को सेलेक करना है अब इस फेस को सेलेक करना है नार्मल विव और हम यहाँ पर एक होल विजर्ड में जाना है यहाँ पर हम टैप होल एपलाई करने वाले है तो यहाँ पर पर हमें स्ट्रेट टाप सिलेक करना है अन्सिमेटरिक इहाँ पर टैप होल में यहाँ पर हम सिलेक करेंगे 16 by 2 italy और यहाँ पर up to next position position यहाँ पर यहां set करेंगे से बाहर निकल जाएंगे आउट हो जाएंगे अब यहाँ पे इसका डायमेंशन इस टॉप फेस से स्कार डिस्टेंस रहेगा 0.75 इंच इस पॉइंट को सिलेक करना है और ओर ओरिजिन पॉइंट को सिलेक करना है और वाल्टिकल कर देना है फिर ओकी करना है तो देखे इस तरह से यह यहां पे ट्याप रॉल तरह से अट रहे है तो यहां पे सैटिंग में जाकर हम प्रॉक्षिप ट्रोपर्टी डिटेलिंग और सेड़िप कोस्मेटिक त्रेड और पिर ओकी रहना है यहां पे दिखिए त्रेड हमें शो हो रहे है अब हम स्पेस को सिलेक करेंगे नॉर्मल व्यू और यहाँ पर होल विज़ड में जाएंगे यहाँ पर नॉर्मल होल सेट सिलेक करना है ड्रिल साइज ड्रिल साइज में हम यहाँ पर 12 mm सिलेक करेंगे यहां पर drill size हमें 12 select करना है क्योंकि 12 का hole यहां पर हमें apply करना है और यहां पर through all कर देना है position space को select करना है escape की से out हो जाएंगे फिर smart dimension यहां पर space से इसकी height रहेगी 1 inch point को select करना है origin point को select करना है vertical कर देना है और फिर ok कर देना है हमने यहां पर hole भी apply कर दिया है अब हम इसका अब हम इसमें इसका appearance apply करेंगे material apply करेंगे तो यहां पर steel में जाएंगे फिर steel में जाके cast stainless steel इसे apply कर देना है फिर यहां पर space को और यहां पर hole और thread फिर space को space को select करना है bottom face फिर यहां पर all steel apply कर देना है तो इस तरस देखिए हमारा यह second part पर हमने create कर दिया है यह bracket है जो उसमें set होने वाला है दोनों side में तो इसे हम save कर देते है यहां पर हमने जो folder grid किया था idler assembly को select करना है और यहां पर part 2 bracket और save कर देना अब चलेगे आगे part 3 के लिए तो next वाला part हम part 3 create करेंगे इसे हम close कर देते हैं अब हम यहां पर part 3 create करेंगे तो यहां पर हम right plan select करेंगे sketch और यहां पर circle draw करेंगे इस तरह से दो circle draw करने है और फिर ok करना है यहां पर हम unit change कर देते हैं क्योंकि हमने सारे parts inches में create किये तो हम यहां पर यह part भी inch में create करने वाले इसके dimension भी inch में ही हम apply करने वाले है तो यहां पर यह बड़ा वाला diameter रहेगा 2.75 inch और अंदर वाला diameter है उसका diameter उसकी size रहेगी 2.5 inch फिर feature में जाएंगे extrude box apply करेंगे और यहां पर इसका condition रहेगे midpoint mid plane mid plane set करने के बाद इसकी length रहेगे 2.5 inch और फिर ok करना है फिर यहां पर chamfer apply करेंगे इसकी chamfer रहेगे 0.01 inch outer and inner इन दोनों face को select कर देना है फिर यहां पर face को select करना है sketch फिर जो अंदर वाली अंदर वाला circle है इससे select करना है और यहां पर convert entity कर देना है फिर feature में जाना है और यहां पर Alex and spiral इसे activate करना है यहां पर pitch and revolution हमें select करना है फिर यहां पर constant pitch select करेंगे इसकी pitch हम यहां पर apply करेंगे 2.5 inch revolution 1 यहां पर देखेंगे इसका direction side में रहे हमें यहां पर untick नहीं करना है फिर इसका angle रहेगा 90 degree and then clockwise clockwise हमें यहां पर select करना है आप द्यान से इस चीज को देखना यहां पर first वाला helix है वो clockwise रहेगा और फिर ok कर देना है अब फिर से हम face को select करेंगे sketch और यहां पर इसी circle को select करना है और फिर यहां पर convert entity कर देनी है फिर से feature में जाना है helix and spiral इसमें लेखिए जो हमने previous helix हमने set किया था same वो ही चीज यहां पर apply करनी है बट यहां पर एक चीज आपको change करनी है clockwise की जगह यहां पर counter clockwise select करना है और फिर ok कर देना है तो इस तरह से दो helix यहां पर create कर दी है हमने अब हम यहां पर front plane select करेंगे sketch और यहां पर circle draw करना है circle draw करने के बाद इसकी size हम 0.1 inch यहां पर apply करेंगे अब हम इस point को select करना है और यहां पर इस Alex को select करना है और पिर्स कर देना है खिर exit कर देना है अब feature में जाना है और यहां पर swift cut apply करना है तो इस वाली यह circle हमने create किया रहा है इसे select करना है as a profile और यहां पर इसका path select करना है तो path में हम इस वाले Alex को select करेंगे और फिर cookie कर देंगे फिर से front plane select करना है sketch और यहां पर जो हमने sketch draw किया था उसे select करना है और यहां पर convert entity कर देना है exit swift cut profile हमारी already selected और जो हमने previous Alex select किया था तो इस बार यह वाला Alex हमें select करना है और poke करना है दोनों Alex को hide कर जाते है तो इस तरह से देखें अंदर यह lubricating oil के लिए हमने यहां पर यह slot create किया है अब आपको appearance में जाना है metal में जाना है फिर यहां पर brass select करना है और यहां पर polish brass apply करेंगे तो यह हमारा boost तयार हो गया है इससे save कर देते हैं idler sml part 3 bush and save तो इसे कर देते हैं यहां पर stop और आगे fourth part की और चलते हैं तो इसे close कर देते हैं और fourth part हम create करने वाले हैं तो हम अब यहां पर fourth part create करने वाले है जो main pin रहेगी तो हम यहां पर main pin create करेंगे तो यहां पर image change कर देते हैं inch में यहां पर apply कर देते हैं फिर यहां पर right plane select करेंगे यहां पर directly हम circle draw कर देते हैं और इसका diameter apply करेंगे 2.5 inch feature में जाएंगे extrude pass apply करेंगे यहां पर इसका mid plane direction mid plane select करेंगे यहां पर और इसकी length रहेगी 11.5022 sorry 5027 559 और फिर यहां पर देखिए ok कर देना है 11.5027 559 inch और ok करना है 91 देखिए इस तरह से यहां पर एक pin create कर देए और simply यहां पर chamfer हम apply कर देंगे तो इसकी chamfer हम apply करेंगे 0.02 inch डायरेक्ली इस face को select करना है और ok कर देना है अब हम यहां पर top line select करेंगे sketch center line draw करेंगे और एक circle इस तरह से यहां पर draw कर देना है circle का diameter आएगा 0.47 inch और यहां पर इस space से इसका distance 1 inch apply करना है और यहां से इस circle से इसका distance रहेगा 9.5 inch अब इस hole को और इस hole को select करना है दोनों को और फिर equal कर देना है future में जाना है extrude cut apply करेंगे यहां पर both side कर देते और ok कर देते यहां पर यहां पर यह पिंद्यम ने create कर दिये और यहां पर appearance इसका apply करेंगे तो steel में जाएंगे steel में जादी के पाद यहां पर carbon steel apply कर देना है और इसे save कर देना है idler assembly part 4 और यहां पर इसका नाम दे देते हम main pin और save कर देते हैं तो हमारा part 4 पर हमने create कर दिया है अब part 5 हम create करेंगे इसे close कर देते हैं तो अब हम यहां पर idler assembly का 5th part create करेंगे unit change कर देते है ips inch फिर यहां पर top plan select करेंगे circle draw करना हमें फिर यहां पर equal circle draw करेंगे इसका diameter outer diameter रहे का 3 inch and inner diameter 2.5 inch ओके feature में जाना है extra boss apply करेंगे यहां पर blind condition और यहां पर इसकी height रहेगी 0.27559055 0.27559.55 inch और ok करना है अब यहां पर fillet में जाएंगे और full round fillet हमें select करना है तो first वाले में हमें outer face select करना है फिर middle में top face और last में inner face और फिर ok करना है यहां पर इसका appearance apply करेंगे यहां पर rubber में जाना है हमें इसका color हम change कर देंगे तो इसका color हम apply कर देते है red color और फिर ok कर देते है तो देखिए यह oil seal भी हमारी हमने create कर दिये इसे हम save कर देते है save part 5 idler assembly part 5 यहां पर oil seal इसका नाम देते हैं और इसे save कर देते हैं आप कर देते हैं इसे भी close और last जो हमारा part है lock pin उसे भी हम अभी create कर देते हैं तो अब हम इसका part 6 create करेंगे जो last part है जो lock pin है अब इसमें हम इसका unit change नहीं करने वाले यह mm size में हम create करेंगे तो यहां पर हम right plane select करेंगे यहां पर एक circle draw करना है और इसका diameter हमें apply करना है 12 mm अब simply feature में जाना है और extrude boss base apply करना है यहां पर इसकी size रहेंगे 89.9 mm और फिर ok कर देना है यहां पर इसका appearance apply करेंगे matter steel और यहां पर इसका matter appearance रहेंगे carbon steel यहां पर material इसका apply कर देते फिर इसे save कर देते यहां पर इसका यह हमारा part 6 है lock pin और फिर save कर देना है अब हम इन सारे part की assembly create करेंगे और फिर explode view में आपको बताने वाल है किस तरह से हम explode करेंगे इसे अब close कर देते हैं और assembly की और चलते है तो अब हम यहां पर new में जाएंगे और यहां पर assembly create करेंगे assembly select करने है अब यहां पर हम part 2 पहले हम part 2 और part 1 इन दोनों को यहां पर open करेंगे देखिए इस तरह से हम नहीं यहां पर इन दोनों part को भी open किया है यहां पर इसे float कर देते हैं अब mate में जाएंगे मेट में जाने की पाद यहां पर इस वाले hole को select करना है और यहां पर इस bracket के hole को select करना है और co-centric relation इसका create कर देना है और ok कर देना है फिर से mate में जाएंगे और यहां पर space को और bracket की space को select करना है और यहां पर देखिए इसका distance set करना है हमें तो इसका distance हम यहां पर apply करेंगे 1 mm इनके बीच का gap 1 mm रहना चाहिए हमें अब यहां पर flip side में हमें apply करना तो अंदर की side में जाएगा यहां पर बाहर की side में हमें 1 mm apply करना है और ok करना है अब हमकी distance वाला अब ही delete कर देते है यह चीज हम बाद में यहां पर mate करेंगे अभी इसके साथ coincident relation में set नहीं करना है और फिर से एक और यहां पर आप control की की मदद से इस तरह से drag कर देना है तो यह copy हो जाएगा अब यहां पर रिवर्स साइड में कर देना है इस तरह से और फिर ok कर देना है अब यहां पर bottom वाली जो face है इससे select करना है फिर यहां पर इस वाली face को select करना है अब हम यहां पर top plane select करेंगे हम यहां पर front plane select करेंगे फिर यहां पर इस वाली face को select करना है और ok करना है अब insert component में जाना है browse फिर यहां पर जो हमने boost clear किया था इससे open करना है मेट में जाकि यहां पर इसका diameter select करना है और यहां पर इस वाली अंदर वाले hole को select करना है और फिर ok कर देना है अब यहां पर इस face को select करना है और इस वाली face को select करना है यहां पर इसका distance set करना है 2 mm यहां पर flip side में है तो अंदर की side में हमें इसे set करना है और ok करना है फिर यहां पर insert component के drop down में जाएंगी copy with mate फिर हमें जो component copy करना है उसे select करेंगे तो हम यह boost select करेंगे फिर next अंदर वाले hole को select करना है और यहां पर space को select करना है और ok कर देना है इस तरह से दोनों boost हमने यहां पर set कर दिये अब फिर से insert component में जाएंगे यहां पर oil seal हमें insert करना है mate में जाने के पर इस वाले hole को select करना है और यहां पर इस के diameter को select करना है concentric relation फिर यहां पर इस वाले face को select करना है मेट अक्टिवेट करेंगे फिर यहां पर इस face को select करना है और यहां पर इस अंदर वाली face को select करना है और coincident relation ok कर देना है फिर से control की hold करके इस इस पार को हम copy करेंगे इस तरह से meet अक्टिवेट करना है यहां पर इस अंदर वाली face select करना है और इसका diameter select करना है और फिर ok कर देना है फिर से meet अक्टिवेट करेंगे फिर अंदर वाली face को select करना है और इस face को select करना है फिर ok कर देना है अब हम इसका next part insert करेंगे जो main pin है उस pin को insert करना है यहां पर open करेंगे meet activate करना है इस pin को select करना है diameter को और goose को select करना है concentric relation और ok कर देना है फिर यहां पर इस वाले hole को select करना है और इस hole को select करना है और फिर ok कर देना है फिर यहां पर advancement में जाना है और यहां पर width select करना है और यहां पर space pin के इस face को select करना है और इस face को select करना है फिर second में यहां पर space को select करना है और इस will की face को select करना है तो यह center में आ जाएगा फिर okay करना है फिर standard mat में जाएंगे और इस hole को select करना है और यहाँ पर इस hole को select करना है और फिर okay कर जाएंगे लिएकिए इस तरह से यह हमारी assembly set हो जाएगी फिर insert component में जाके lock pin यहाँ पर insert कर दिने है यह last part है हमारा mate activate करेंगे इस hole को select करना है pin को select करना है यहाँ पर space को select करना है और इस space को select करना है और फिर okay कर देना है देखिए यह completely यहाँ पर fit हो गया है copy with mate spin को select करेंगे next फिर यहाँ पर इस वाले hole को select करना है और space को select करना है और okay कर देना है तो देखिए इस तरह से यह assembly हमने यहाँ पर set कर दिये इसे हम fix कर जाते है देखिए इस तरह से रोटेट हो रहा है अब हम explode भी में जाएगे explode भी में जाके यहाँ पर यह वाला explode हमें set कर देखिए इसे select करना है और यहाँ पर इस पीन को select करना है first and second इन दोनों पीन को select करना है फिर यहाँ से यहाँ से इस spin को explode कर देगे यहाँ से बार की side में हम set करेंगे अब हमें इस वाले यहाँ पर इस यह जो है इसे select करना है फिर यहाँ पर इन दोनों को select करेंगे और यहाँ से इस तर से इसे explode कर देंगे it done अब इस पीन को select करना है और यहाँ से इसे भी explode कर देना है बूस को select करना है और तरन कर दे रहा है और फिर OK कर दे रहा है तो देखिए इस तरह से हमने इसे एक्सप्लोड कर दिया है अब हम क्या करेंगे यहां पर राइट क्लिक करना है और इसे कॉलेप्स कर दे रहा है अब फिर से यहां पर राइट क्लिक करेंगे और एनिमेट एक्सप्लोड करेंगे तो देखे इस तरह से यह एक्स्प्लोड व्यू में हमें एनिमेशन हम सेव कर सकते हैं और यहां पर इस तरह से यह इसकी स्पीड भी हम सेट कर सकते हैं इसकी स्पीड श्लो कर देते हैं तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो फिजिट अधियो पसंद आया तो लाइक किजीए शेयर किजीए और इसी तरह के प्रोजेक्ट के लिए हमारे चैनल को सबस्क्रायब किजीए मिलते हैं नेक्स इस प्रजेक्ट में कुछ नया लेकर तब तक के लिए गुड़ बाए